नमस्कार। इस वीडियो में हम भारत के जो प्रख्यात मूर्तिकार हैं, स्कल्प्टर हैं, Balbir singh Katt, इनके बारे में, इनके काम के बारे में चर्चा करते हैं। Balbir singh Katt जो है वो भारत के प्रख्यात मूर्तिकारों में आपका नाम शुमार होता है। आपका जन्म उन्नीस सौ उनतालीस में रावलपिंडी में हुआ था, जो कि उस वक्त भारत का ही हिस्सा था, लेकिन भारत विभाजन के बाद वो पाकिस्तान में चला गया। और उन्होंने जो अपनी कला की शिक्षा, जो स्नातक किया कला में, वो विश्व भारती यूनिवर्सिटी से किया, जो कि शांति निकेतन में है, पश्चिमी बंगाल में, और रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा निर्मित विश्वविख्यात कला संस्थान है। इसके पश्चात उन्होंने कला के संबंधित आगे की पढ़ाई जो की वो royal college of art London में की। तो उन तो उन्होंने अपनी कला की शिक्षा दीक्षा भारत के श्रेष्ठ संस्थानों में की और इसी तरीके से अपने कला अभ्यास को भी उन्होंने जारी रखा। तो Balbir singh Katt के जो स्कल्पचर हैं वो मुख्यतया पत्थरों से निर्मित हैं और बहुत ही सुंदर गढ़नशीलता के साथ उन्होंने बनाए हैं। इसी तरीके से उनके और भी उन्होंने मटेरियल यूज किया जिसमें मार्बल है, लकड़ी है, उनका इस्तेमाल करते हुए भी उन्होंने बहुत ही अच्छे और उत्कृष्ट मूर्ति शिल्प तैयार किए। इसके बाद उन्नीस सौ अठहत्तर में कॉमनवेल्थ स्कल्पचर सिंपोजियम एक हुआ था, उसमें उन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया। एक दस कलाकारों का समूह एडमोंटन में आमंत्रित किया गया, जिसमें वे स्वयं भी शामिल थे और उन्होंने एक स्कल्पचर तैयार किया था जो कि बैक स्टेज था या और उसमें लकड़ी से बना हुआ एक बहुत ही विशाल आकार का स्कल्पचर था, जिसके चित्र हम आगे आने वाले स्लाइड में देखेंगे। Balbir singh Katt के साथ एक कहना चाहिए कि ऐसी घटना हुई कि वर्ष दो हज़ार में उन्होंने एक कहना चाहिए कि टहलने के लिए जब वे घर से निकले तो उसके बाद कभी भी नहीं लौटे। तो उनकी जो पत्नी थी, पत्नी है, वो स्वयं भी एक प्रख्यात कलाकार हैं, लतिका कट्ट। तो उन्होंने बहुत पैरवी की, बहुत ज़्यादा कहना चाहिए कि खोजबीन की और कई तरीके के उन्होंने दरख्वास्त लगाई, लेकिन उनका कहीं पता नहीं चला। वे स्वयं बहुत परेशान रहीं। वे उस वक्त जो थे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में फैकल्टी ऑफ Fine Arts के डीन रहे थे, जो कि वाराणसी में है, और उन्होंने कई अपने ऐसे प्रख्यात कला छात्र छात्राओं को निकाला जो स्वयं भी आगे चलकर बहुत अच्छे कलाकार बने। इसके पश्चात जो Balbir singh Katt है, उन्होंने यूं तो कई पब्लिक प्लेसेस पे अपने मूर्ति शिल्पों का निर्माण किया और वो अभी सिचुएटेड हैं और भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं। भारत ही नहीं, विदेशों में भी उन्होंने कई तरह के अपने मूर्तियों का निर्माण किया और उनका प्रदर्शन किया।
तो इस तरीके से Balbir singh Katt के साथ ये इस तरह की दुखांत घटना जब उन्होंने यूनिवर्सिटी में कुछ हो रहे करप्शंस के खिलाफ अपनी आवाज उठाई तो उसके बाद वे लापता हो गए, तो अभी तक भी उनका कहीं पता नहीं चला है। तो इस तरीके से एक भारत के महान कलाकार के साथ इस तरह की घटना होना कला जगत के लिए एक बहुत दुखदाई घटना है। तो ये Balbir singh Katt का ये स्कल्पचर जो है वो इन्होंने बनाया था एक सिंपोजियम जो था, एक आसमान इंटरनेशनल जो कि सेकंड स्कल्पचर सिंपोजियम था 19 जनवरी से 9 मार्च तक। तो उसमें इन्हें इनवाइट किया गया, वहां पर उन्होंने ये स्कल्पचर तैयार किया था। ये वो स्कल्पचर दिल्ली में सिचुएटेड है जो 1977 में एज ए पब्लिक आर्ट उसमें श्रृंखला में ललित कला अकादमी ने म्यूनिसिपल काउंसिल को एक उपहार स्वरूप या लोन पर दे दिया था और इसे दिल्ली के मंडी हाउस स्थान पर लगाया गया था। लेकिन लगभग वर्ष 2000 में इसका जो था ये ओरिजिनल जिसका फॉर्म था वो पूरी तरीके से नष्ट कर दिया गया, एक तरीके से जिसे कहते हैं वैंडलिज्म कर दिया गया, उस पर किसी ने पेंट कर दिया, तो इसलिए इसका जो मूल स्वरूप था वो कहीं खो गया। और ये बहुत ही दुख की बात थी कि इस तरह से कलाकार की कला को कुछ व्यक्तियों द्वारा वैंडलाइज किया जाए और उसे नष्ट कर दिया जाए, तो इस पर बहुत ही सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। राम किंकर का यह स्कल्पचर बनाया उन्होंने, Balbir singh Katt द्वारा बना हुआ है और 1968 में सीमेंट के द्वारा उन्होंने इसको बनाया है। यही वो स्कल्पचर है जो कॉमनवेल्थ स्कल्पचर सिंपोजियम में द, अपने नौ और कलाकार सहयोगियों के साथ Balbir singh Katt ने जो स्थापना की इसकी। ये भी एक सिंपोजियम में बनाया गया उन्हीं का एक वर्क है। और Balbir singh Katt की जो पत्नी है वो भी एक प्रमुख कलाकार है, उनका नाम लतिका कट्ट है और वो भी अपने क्षेत्र में अपना एक नाम रखती हैं और प्रमुख कलाकार हैं भारत की। Balbir singh Katt ने बहुत विशाल स्तर पर अपने मूर्ति शिल्पों का नुमाइश की और भारत ही नहीं विदेशों में भी इन्होंने प्रदर्शनियों में भारत का प्रतिनिधित्व किया और भारत को एक अच्छी अच्छी कलाकृतियां प्रदान करी। इस तरीके से Balbir singh Katt का नाम जो है वो भारत के प्रख्यात मूर्तिकारों में शुमार होता है।